नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं शुक्र राशि परिवर्तन प्रभाव को लेकर। 25 December 2023 प्रातः छह बजकर के नौ मिनट पर आकर्षण, दाम्पत्य सुख, सौंदर्य, ऐश्वर्य, वैभव, कला, गीत संगीत के प्रतिनिधि ग्रह शुक्र अपनी वर्तमान मूल त्रिकोण राशि TULA राशि को छोड़कर वृश्चिक राशि में प्रवेश करने जा रहे हैं, जहां कि वो 18 जनवरी 2024 की शाम तक रहेंगे और इसके पश्चात देवगुरु बृहस्पति की मूल त्रिकोण राशि धनुराशि में प्रवेश कर जाएंगे। प्रिय दर्शकों, MESH से लेकर मीन राशि पर्यंत प्रत्येक राशि के जातकों के लिए शुक्र का ये गोचर कैसा प्रभाव लेकर के आ रहा है, आपके जीवन पर शुक्र के इस गोचर का कैसा प्रभाव पड़ने वाला है। देखा जाए तो इस वर्ष का, अंग्रेजी वर्ष का शुक्र का ये आखिरी परिवर्तन है। प्रिय दर्शकों, कौन सी वो राशियां हैं जिनके लिए शुक्र का ये गोचर बेहद खास सिद्ध होने वाला है और कौन सी वो राशियां हैं जिन्हें सावधान रहने की आवश्यकता है। प्रिय दर्शकों, ये बताने की आवश्यकता नहीं कि शुक्र काल पुरुष का सुख है, ऐश्वर्य है। फलतः देखा जाए तो शुक्र मूल रूप से किसी भी प्रकार से कोई कष्ट या परेशानी उत्पन्न नहीं करते हैं। इनका मूल काम कष्ट या परेशानी देना है ही नहीं। पर फिर भी चूंकि शुक्र मंगल की राशि, जो कि अर्धजलीय राशि है, वृश्चिक राशि, इसमें संचरण करने जा रहे हैं, जहां शुक्र TULA में अत्यंत श्रेष्ठ प्रभाव और वैसा ही श्रेष्ठ प्रभाव धनु में देंगे, उतना श्रेष्ठ प्रभाव वृश्चिक में शुक्र का नहीं कहा जा सकता। पर फिर भी ऐसी राशियां वो जो, अ, जिनको विशेष लाभ इस गोचर से मिलने जा रहा है, वो कौन-कौन सी हैं, हम आगे जानेंगे। प्रिय दर्शकों, यह राशिफल मैं आपको आपके चंद्र राशि के आधार पर बताने जा रहा हूं। प्रिय दर्शकों, प्रारंभ में एक और बात आपको बता देना चाहता हूं, हमेशा ये ध्यान रखिए, गोचर आपकी जन्म कुंडली में स्थित ग्रह की स्थितियों, महादशाओं पर निर्भर करता है। कभी मत भूलिए कि गोचर मौसम की तरह है।
मौसम का प्रभाव हर व्यक्ति के लिए, एक ही मौसम का प्रभाव हर व्यक्ति के लिए अलग-अलग होता है। अगर आप बहुत अच्छी स्थिति में चल रहे हैं, वर्तमान में आपकी जन्म कुंडली में कोई बुरा दौर नहीं चल रहा है, ज्योतिष शास्त्र के मर्मज्ञ कहते हैं कि हम जिस ग्रह की चर्चा कर रहे हैं गोचर में, यदि वो ग्रह जन्म कुंडली में किसी बली स्थिति में, केंद्र अथवा त्रिकोण में मजबूत अवस्था में बैठा हुआ हो, तो उस ग्रह का जब गोचर भी गुजरता है, जबकि वो बेहद बुरी स्थिति में हो, त्रिक भाव से भी गुजर रहा हो, तब भी उतना बुरा दुष्प्रभाव उत्पन्न नहीं करता है। तो इस सूत्र को अवश्य याद रखिए। अब चलिए चल चर्चा चर्चा प्रारंभ करते हैं और सबसे पहली जो राशि है वो MESH है। MESH राशि के जातकों के लिए शुक्र का यह गोचर जो कि आपकी राशि से अष्टम में, अब देखा जाए तो शुक्र अष्टम में गोचर करेंगे और इस शुक्र पर शनि की और राहु की दृष्टि होगी। प्रिय दर्शकों, शुक्र का अष्टम में गोचर बहुत खराब नहीं कहेंगे। हाँ, ये उन लोगों के लिए कष्टदायी होता है जो कहीं ना कहीं अपने वासनाओं पर नियंत्रण रखना नहीं जानते, जिनकी दिनचर्या बेहद खराब है, जिनका रहन सहन खराब है, जिनकी आदतें खराब हैं, उनके लिए शुक्र तो कहीं ना कहीं अष्टम में परेशानी खड़ा कर ही देंगे। अब जिनको मधुमेह की शिकायत है, जिनको मूत्र रोग है, उनको अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखना है। प्रिय दर्शकों, उनकी परेशानी ज्यादा बढ़ेगी जिनका शुगर मधुमेह बॉर्डर पर है, उनको फाइनली शुगर की शिकायत होगी, क्योंकि शनि और राहु की दृष्टि से दृष्ट होने के कारण, गुरु से षडाष्टक योग में जाने के कारण ये शुक्र परेशानियां उत्पन्न करेंगे MESH राशि के जातकों के लिए। अगर सावधानी न बरती जाए, स्वास्थ्य को लेकर के सचेत न रहा जाए, अपने पार्टनर के प्रति वफादार न रहा जाए, तो यह गोचर किसी न किसी तरह के दीर्घकालिक रोग का आपको शिकार बना देगा। याद रखिए, शुक्र पर शनि की दृष्टि का पड़ना राजयोग भंग कर देता है। राजयोग भंग करने का अर्थ कभी ये नहीं होता कि आप अगर धनवान हैं तो रोड पर आ जाएंगे, लेकिन हाँ, अगर किसी ऐसे व्यक्ति का जिसका सम्मान है, सम्मान नाश हो, ये भी तो राजयोग भंग ही है। फलतः बहुत सोच समझ करके कदम उठाइए, कोई ऐसा कार्य मत करिए जिससे मानहानि हो। बाकी देखा जाए तो करियर के दृष्टिकोण से इस गोचर को मैं साधारण कहूंगा, उतार चढ़ाव तो रहेगा। कोई भी अनुचित कार्य मत करिए, गलत कार्य मत करिए, गलत का सहयोग मत करिए, गलत के साथ मत जाइए, किसी भी ऐसी गतिविधि का हिस्सा मत बनिए जिससे आपका नाम खराब हो। पुनः दोहरा दूं, यौन रोग तक से पीड़ित होने की संभावना यह गोचर उत्पन्न करेगा। सुख सुविधाओं का लाभ उठाइए, इसमें कहीं कोई बुराई नहीं है, लेकिन एक सीमा से परे जाकर नहीं, सीमा में रहते हुए।
और जितना हो सके माँ भगवती जगदम्बा की आराधना करिए, सिद्ध कुंजिका स्तोत्र का पाठ करिए, उनसे प्रार्थना करिए कि वो किसी भी तरह के गलत मार्ग, गलत संगति, गलत आदत में पड़ने से आपको बचाएं। व्यापारी वर्ग, विद्यार्थी, गृहिणी, सबके लिए ही मैं कहना चाहता हूं, यह गोचर कोई खास नहीं है, सचेत रहिए। वृषभ के जातकों के लिए यह गोचर सप्तम में होने जा रहा है। अब सप्तमस्थ शुक्र पर शनि और राहु की दृष्टि होगी, जो कहीं ना कहीं दाम्पत्य जीवन में कलह उत्पन्न करेगा। हालांकि इस शुक्र का कुछ बहुत पॉजिटिव पक्ष भी है। इसका पहला पॉजिटिव पक्ष तो ये है कि कहीं ना कहीं आपके वैवाहिक जीवन में बाहर आ सकती है। आप चाहें तो दाम्पत्य जीवन को और सुखद बना सकते हैं, आपके चेहरे में और तेज आएगा, चमक बढ़ जाएगी आपका, आपकी समाज में छवि भी आपकी सुधरेगी, मान सम्मान में वृद्धि होगी, व्यक्तित्व में निखार आएगा। तो ये सब अच्छा है। लेकिन याद रखिए कि शनि और राहु की दृष्टि से दृष्ट होंगे ये शुक्र, फलतः गलत आदत, गलत कदम दाम्पत्य जीवन को विच्छेद की ओर ले जाएगा। याद रखिए समय बहुत लंबा नहीं है, लेकिन जितना है पर्याप्त है आपको मुसीबत में डालने के लिए। तो बहुत सचेत रहिए, विपरीत का सम्मान करिए। याद रखिए कि अगर शादीशुदा है तो एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर वगैरह की तरफ थाली में परोस के भी मिले तो उससे बचिए, नहीं तो आप मुसीबत में पड़ने जा रहे हैं, ये तय जानिए। बाकी मैं पुनः दोहरा दूं, व्यापारियों को व्यापार में सफलता मिलेगी। अगर आप थोड़ा सावधान रहे तो मैं कह के हटा हूं, आपके व्यक्तित्व में निखार आएगा, और अगर नहीं संभले तो मुसीबत में आप जाएंगे। गाय को हरा चारा खिलाइए और बस अपने जीवन साथी, अपने पार्टनर के प्रति वफादार बने रहिए, यही आपकी सुरक्षा की गारंटी है। MITHUN के लिए यह गोचर आपकी राशि से षष्ठ में है। षष्ठ के शुक्र को कारक माना गया है, बढ़िया है ये आपके लिए, ऊर्जावान आपको महसूस कराएंगे ये। लेकिन फिर से कहूंगा, सावधानी आपके लिए भी जरूरी है। शनि और राहु की दृष्टि से दृष्ट होने के कारण ये शुक्र भटकाएंगे। बाकी विद्यार्थियों के लिए ठीक है, जो प्रतियोगी परीक्षा के विद्यार्थी हैं, फाइनेंस इत्यादि के फील्ड से जुड़े हुए हैं तो बढ़िया रहने वाला है। आर्ट के फील्ड से जुड़े विद्यार्थियों को विशेष लाभ मिलने वाला है। विदेश यात्रा करने का मौका, विदेश जाने का मौका इस गोचर काल के दौरान आपको मिलना चाहिए। विदेश से जुड़कर के कार्य करने का, व्यापार करने का मौका मिलना चाहिए। दाम्पत्य जीवन में टकराव, मतभेद की स्थिति, पुराना रोग आपको परेशान कर सकता है। गृह कलह की स्थिति दिखाई पड़ रही है। प्रियजनों से अलगाव की भी संभावना है। सबसे पहले मैं पुनः एक ही बात को दोहराना चाहता हूं, यह गोचर ऐसे खराब नहीं है आपके लिए, मैं एक बार भी इसको खराब नहीं कह रहा हूं, लेकिन शनि और राहु की दृष्टि से दृष्ट होने के कारण शुक्र के आप किसी मुसीबत में पड़ सकते हैं। संतान पक्ष को लेकर के चिंता, संतान के चाल चलन व्यवहार को लेकर के चिंता बनी रहेगी। इस गोचर काल के दौरान खान पान पर भी नियंत्रण रखना है, क्योंकि पेट जन्य रोग की संभावना दिखाई पड़ रही है, तो पेट से संबंधित परेशानी न हो इस बात का विशेष रूप से ख्याल रखिएगा। और जितना हो सके सुसंयत जीवन जी करके देखिएगा, सब कुछ अच्छा होगा। आटे की लोई बनाइए, उसमें गुड़ रख करके गाय को शुक्रवार के दिन खिलाइए। ये हर शुक्रवार को करिए, इससे आपको राहत होगी। बात KARK की जातकों की करूं तो शुक्र का यह गोचर आपकी राशि से पंचम में होने जा रहा है। पंचम भाव में शुक्र, जो कि आपके लिए लाभेश और सुखेश बनकर के केंद्र त्रिकोण योग बनाकर के पंचम में संचरण करेंगे। वैसे तो आपके लिए बहुत ही श्रेष्ठ स्थिति थी, परंतु शनि और राहु की दृष्टि से दृष्ट होने के कारण प्रेम के क्षेत्र में ये गलतफहमी, परेशानी उत्पन्न करने वाला समय होगा। संतान को लेकर के विशेष चिंता बढ़ने वाली है। रिश्तों में तकरार की स्थिति उत्पन्न होगी। संबंध में कहीं ना कहीं परेशानी दिखाई पड़ रही है। छोटी मोटी लड़ाइयां होती रहेंगी। विद्यार्थियों के रास्ते में भी परेशानियां आने वाली है। मन पढ़ाई से भागेगा, इधर उधर की चीजों में घूमने फिरने में ही समय आपका ज्यादा जाने वाला है, यानी कुल मिलाकर के सफलता बाधित होने वाली है। संतति को लेकर के विशेष चिंता इस गोचर काल के दौरान दिखाई पड़ रही है। स्वास्थ्य में पेट जन्य रोग की संभावना है। हालांकि एक बात बता दूं कि शेयर मार्केट इत्यादि से निवेश करके आपको लाभ मिलने वाला है। लाभ के मामले में यह गोचर आपको कतई नुकसान नहीं पहुंचाएगा, लाभ की स्थिति रहेगी। देखा जाए तो माता के स्वास्थ्य इत्यादि में भी कहीं कोई परेशानी थी तो वो परेशानी तो नहीं होगी। ये जो भी परेशानियां उत्पन्न होंगी वो मूलतः आपसे जुड़ी हुई, जिसमें आपका स्वास्थ्य, आपका प्रेम संबंध, संतान पक्ष, यहाँ से थोड़ी परेशानी आने वाली है। बच्चों को लेकर के विशेष रूप से जागरूक रहिएगा और खान पान पर जितना हो सके नियंत्रण रखिएगा। मद्यपान, मांसाहार से दूरी बना करके रखिएगा। इस गोचर काल के दौरान आय में जैसा मैंने कहा कोई विशेष कमी नहीं दिखाई पड़ रही, परंतु प्रेम संबंध को परिणय संबंध में तब्दील करना चाहते हैं, विवाह की बातचीत करना चाहते हैं तो अभी रुकिए। इस तरह का बड़ा फैसला लेने के लिए यह समय उपयुक्त नहीं है। सभी KARK राशि के जातक शुक्रवार के दिन कन्याओं को आप तीन, पांच या सात कन्याओं को भोजन कराइए, इससे आपको विशेष लाभ होगा। सिंह के जातकों के लिए यह गोचर आपकी राशि से चतुर्थ में होने जा रहा है और देखा जाए तो शुक्र आपके लिए तृतीयेश और दशमेश बनकर के चतुर्थ में गोचर करेंगे। कार्यक्षेत्र के दृष्टिकोण से यह गोचर बहुत बढ़िया है। समाज में मान सम्मान की हानि न हो, इसका आपको ख्याल रखना है, क्योंकि चतुर्थ भाव जनता का है, दसम भाव मान सम्मान का। जनता से ही मान सम्मान प्राप्त होता है। शुक्र तृतीय होकर के चतुर्थ में गोचर करेंगे तो निसंदेह आपके पुरुषार्थ में वृद्धि तो होगी। दसम पर उनकी दृष्टि स्वयं के घर पर होने के कारण कार्यक्षेत्र में सफलता भी आपको मिलेगी, लेकिन चतुर्थस्थ शुक्र पर शनि और राहु की दृष्टि से कहीं ना कहीं परेशानियां खड़ी हो सकती हैं। वैसे तो ये शुक्र आपके लिए दिग्बली होंगे और दिग्बली होने के चलते आपके जीवन काल में खुशहाली ले आएंगे, परंतु सावधानी जरूरी है। पुनः ध्यान रखिए, ईमानदार बनिए। रिश्तों के प्रति पूरी तरह से आपको ईमानदारी बरतनी होगी और सबसे ज्यादा जरूरी है समय के साथ चलिए, बहुत ज्यादा आगे भागने की आवश्यकता नहीं। आप अपने सभी काम कर सकते हैं, घर के साफ सफाई, रंग रोगन पर जो आपको खर्च करना है करिए, साज सज्जा पर जो आपको खर्च करना है, इंटीरियर पर जो खर्च करना है आप जरूर करिए। सुख सुविधाओं में कहीं कोई कमी मत रखिए। माता के स्वास्थ्य में भी कहीं ना कहीं थोड़ा ध्यान दीजिए, अगर जरूरत हो तो डॉक्टर से जाकर के मिलिए। कार्यस्थल पर भी आपका प्रदर्शन मैं बहुत बढ़िया देख रहा हूँ। विवाद और विवाद से संबंधित जो भी कार्य होते हैं, पहले तो विवाद से आपको बचना है, विवादित लोगों से बचना है, ऐसे लोगों से दूरी बना करके रखिए। क्योंकि शुक्र पर शनि और राहु की दृष्टि है। अब जाहिर सी बात है, आप अपने काम बहुत ईमानदारी के साथ करते हो और सीधा सीधा आप पर आरोप थोड़ी लग जाएगा। कुछ ना कुछ कमी होगी, गलती होगी, तभी तो परेशानी आएगी। तो ये आपको जरूर ध्यान रखना होगा। घर में यदि आप कोई आयोजन इत्यादि करते हैं, बाहर से मेहमान इत्यादि आते हैं, इसमें कहीं कोई दिक्कत नहीं दिखाई पड़ रही है। जीवन साथी का संबंध आपको प्राप्त, सहयोग आपको प्राप्त हो, जीवन साथी के साथ संबंध मधुर रहे, ये सबसे ज्यादा जरूरी है। तो कुल मिलाकर के यह गोचर थोड़ी सावधानी के साथ अगर लेकर के चला जाए तो बहुत बढ़िया है। कोई गाड़ी इत्यादि खरीदने की योजना बना रखे हैं, खरीदिए, कोई दिक्कत नहीं है। सभी सिंह राशि के जातक कबूतरों को शुक्रवार के दिन दाना अवश्य दें, इससे आपको फायदा मिलेगा। KANYA के लिए कहना नहीं, यह गोचर बहुत बढ़िया है। शुक्र की दृष्टि के कारण थोड़ी सावधानी आपको भी बरतनी है। कोई भी जोखिम भरा कार्य, गलत कार्य, गैर कानूनी काम जिससे मान सम्मान की हानि हो, ऐसा कोई कार्य मत करिए। छोटे भाई बहनों का ख्याल रखिए। बाकी आप अपने शौक पूरा करिए। विदेश घूमने जाना चाहते हैं तो जाइए। इस समय बहुत बढ़िया आनंद के साथ, मनोरंजन के साथ व्यतीत होगा। छोटी मोटी यात्राएं होंगी जो बहुत श्रेष्ठ हैं। रिश्तों में गर्माहट सी आ जाएगी। थोड़ी नोक झोंक हो लेकिन वो प्रेम वाली होगी, यानी रिश्ते में मजबूती है, कहीं कोई दिक्कत नहीं दिखाई पड़ रही। अपने प्रियजनों का साथ आपको मिलने वाला है, उनके साथ अच्छा समय बीतेगा। और देखा जाए तो यह गोचर आपके भीतर के गुणों को उभार करके बाहर ले आएगा, नाम में प्रसिद्धि ले आएगा। सामाजिक स्तर पर भी देखा जाए तो आपका विशेष प्रभाव और प्रभुत्व बनने वाला है। जीवन साथी की ओर से कोई शुभ सूचना आपको मिलने वाली है। यानी कुल मिलाकर के देखें तो इस समय विशेष को आप खूब एंजॉय करने वाले हैं। समय आपके लिए बढ़िया है। सभी KANYA राशि के जातक भगवान गजानन की आराधना करें और साथ ही साथ सफेद पुष्प की माला भगवान गजानन को भी अर्पित करें और गाय को हरा चारा दें। यह गोचर अति उत्तम है। TULA के जातकों के लिए भी इस गोचर को मैं ठीक कहूंगा। वाणी पर और खान पान पर नियंत्रण बहुत ज्यादा आवश्यक है रखना। याद रखिएगा, शुक्र का संबंध जब भी शनि राहु से बनता है और विशेष करके द्वितीय भावस्थ शुक्र से, तो ऐसे जातकों को गलत संगति, गलत आदत में पड़ना तो तय ही जैसे हो जाता है। यानी ऐसा माना जाना चाहिए कि इस गोचर काल के दौरान आप गलत आदत का शिकार हो सकते हैं। धन को लेकर के कोई चिंता नहीं है। यह गोचर आपको धन देगा, मान सम्मान भी देगा, लेकिन वो मान सम्मान की हानि आप स्वयं से कर सकते हैं, अपनी छवि स्वयं से धूमिल कर सकते हैं। देखिए, शुक्र जब द्वितीय भाव से गोचर करते हैं तो जातक की वाणी में वो मधुरता, वो मिठास उत्पन्न हो जाती है जिससे आम सभी प्रभावित होते हैं। लेकिन शुक्र पर शनि और राहु की दृष्टि के कारण आप गलत कार्य करते रहिए, ईमानदार मत रहिए और कहीं ना कहीं चारित्रिक रूप से भी भ्रष्ट रहिए। हो सकता है आप बड़े पद पर हो तो लोग आपके सामने आपको दिखाने के लिए, आपको सुनाने के लिए आपकी हाँ में हाँ मिला लें, लेकिन आपका सम्मान नहीं बढ़ेगा इससे। बाकी धन वगैरह को लेकर के कोई चिंता नहीं है, धन आएगा, धन संचित होगा, प्रॉपर्टी इत्यादि खरीदिए, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। यह गोचर निर्भर करता है आपके ऊपर, आपके स्वभाव के ऊपर, खान पान के ऊपर, रहन सहन के ऊपर, चरित्र के ऊपर। बाकी तो आप तय करिए, परेशानी खड़ी भी कर सकते हैं और परेशानी से मुक्ति भी पा सकते हैं। जितना हो सके नियंत्रित जीवन जी करके रहिएगा। नौकरी पेशा, व्यापारी वर्ग, विद्यार्थी, सबके लिए यह गोचर बढ़िया है। सावधानी में ही आपकी सुरक्षा है। बाकी इस गोचर काल के दौरान सभी TULA राशि के जातक देवी के मंदिर में जाएं और देवी को लाल पुष्प की माला अर्पित करें। यह गोचर अति उत्तम फल देगा। वृश्चिक के लिए यह गोचर उत्तम नहीं कहा जाएगा। शुक्र का आपकी राशि पर होना कहीं ना कहीं आपको भटकावे की ओर लेकर के जाएगा। हाँ, संघर्ष आप करिए, अपने व्यक्तित्व में जितना हो सके सकारात्मक बदलाव लेकर के आइए। कैसा बदलाव? अगर आप सादा कपड़ा पहनने पहनते थे तो बहुत ज़्यादा सजने लगिए, फैशन करने लगिए, ये बदलाव मायने नहीं रखता। शुक्र पर शनि और राहु की दृष्टि होगी। चरित्र पर, चरित्र को बेदाग करिए, कोई ऐसा कार्य मत करिए जिससे आप पर उंगली उठाई जा सके। बाकी सहयोग मिलेगा, मान सम्मान में आपकी वृद्धि होगी। वैसे मैं जानता हूं यह गोचर थोड़ी परेशानी में आपको डालने वाला है। दाम्पत्य जीवन में कलह की स्थिति दिखाई पड़ रही है, प्रेम संबंध में भी परेशानी है। और हाँ, एक बात जरूर कहना चाहता हूं, शुक्र की दृष्टि सप्तम पर होगी, शुक्र अपने ही घर को देख रहे होंगे। अगर आप ईमानदार हैं अपने जीवन साथी के प्रति तब दाम्पत्य जीवन में परेशानी की बात मत सोचिएगा, और अगर नहीं है तब तो निसंदेह ये दाम्पत्य जीवन में परेशानी की स्थिति, थोड़ा लड़ाई झगड़ा तो कराएगा ही कराएगा। विद्यार्थियों के लिए इस गोचर काल में मैं सफलता देख रहा हूं। हालांकि मन पढ़ाई से भटकेगा, इधर उधर की चीज़ों में आपका समय ज़्यादा जाएगा, लेकिन फिर भी मन आपको पढ़ाई में लगा लगाना होगा। और गुलाब का पुष्प देवी के मंदिर में जाकर के देवी को अर्पित करिए शुक्रवार के दिन, इससे आपको फायदा मिलेगा। धनु के जातकों के लिए परेशानी वही है, गलत आदत, गलत संगति होगी, लेकिन है यह गोचर अच्छा। बारहवें के शुक्र को भौतिक सुख विशेष रूप से देने वाला माना गया है। खर्च में वृद्धि होगी, परंतु अब यही है कि निर्भर करता है आपकी सोच कैसी है। मैं विशेष रूप से उन परिजनों को, पेरेंट्स को समझाना चाहता हूं, अगर घर में आपके छोटे बच्चे हैं धनुराशि के, उनकी कुंडली में पहले शुक्र की स्थिति को देखिए। शुक्र कैसा, यानी जिन बच्चों की उम्र लगभग 16, 15, 16, 17 साल वाली है, बस उनके लिए विशेष रूप से, और उन बच्चों के लिए विशेष रूप से जिनको राहु की दशा चल रही है। अगर उन बच्चों की कुंडली में शुक्र कहीं से भी शनि राहु इत्यादि से दृष्ट है, मंगल से युक्त है, सचेत हो जाइए, आपका बच्चा इस गोचर काल में भटकेगा, ये पक्का जान लीजिए। गलत संगति, गलत आदत, मैं समझाना जो चाह रहा हूं आप समझ गए होंगे मैं क्या कहना चाहता हूं। शुक्र बारहवें में है और वो शनि और राहु से दृष्ट होंगे।
फलतः शुक्र की बर्बादी होगी, तो गलत आदत पड़ने वाला है, तो आपको बहुत ध्यान रखना होगा। बाकी अब बात करते हैं कि अच्छाई है, बहुत अच्छाई है। विदेश से जुड़ करके यदि काम करना चाहते हैं, विदेश जाना चाहते हैं, किसी कारण से कोई बाधा आ रही थी वो दूर होगी। घूमने फिरने जाना चाहते हैं विदेश जाइए, और कहीं घूमने फिरने जाना चाहते हैं, यानी जीवन में आनंद के दृष्टिकोण से यह गोचर बहुत बढ़िया है। लेकिन स्वास्थ्य का ख्याल रखिएगा, खान पान पर नियंत्रण, विशेष रूप से दही और चीनी का भोग ले जाकर के भोलेनाथ को लगाइए, उनसे प्रार्थना करिए, विशेष करके बच्चों के लिए, ताकि वो गलत संगति में ना पड़े। बात मकर की करें तो मकर के जातकों के लिए शुक्र का यह गोचर अत्यंत श्रेष्ठ है। यह गोचर आपके जीवन काल में विशेष खुशहाली, सुख समृद्धि लेकर के आने वाली, यूं समझ लीजिए सफलता मिला दिलाने वाली है, आपके मुराद को पूरी करने वाली है। विपरीत से विशेष सहयोग मिलेगा। शुक्र का आपकी राशि से लाभ में गोचर करना, कर्मेश और पंचमेश बनकर के लाभ भाव में गोचर करेंगे, पंचम पर उनकी दृष्टि होगी। हालांकि शनि और राहु की दृष्टि से दृष्ट हैं, सो आपको भी अपने खान पान, रहन सहन, दिनचर्या में थोड़ा ध्यान रखना होगा। गलत आदतों के कारण स्वास्थ्य में परेशानी आ सकती है। आर्थिक दृष्टिकोण से यह गोचर बहुत बढ़िया है। प्रेम संबंध के दृष्टिकोण से भी यह गोचर बहुत बढ़िया है। प्यार का इजहार करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। दाम्पत्य जीवन भी खुशहाल दिखाई पड़ रहा है। यानी कुल मिलाकर के यह गोचर आपको केवल और केवल आनंद देने के लिए आया हुआ है। संतान पक्ष से यदि कोई चिंता थी तो वो चिंता दूर होगी। अपने स्वास्थ्य का ख्याल रख लीजिएगा और रिश्तों में अनुशासन बनाए रखिएगा, चाहे वो प्रेम संबंध में हो, दाम्पत्य जीवन में हो, बच्चों के साथ भी हो, अनुशासित रिश्ते को बना करके रखिए। यह गोचर बेहद श्रेष्ठ है आपके लिए। इस गोचर का आपको फायदा मिलेगा। इस गोचर काल के दौरान अधिक से अधिक दुर्गा सप्तशती का पाठ करिए, कवच अर्गला कीलक का पाठ करिए। देवी की आराधना से यह गोचर आपके लिए विशेष लाभप्रद हो जाएगा। और बात यदि हम कुंभ की करें तो कुंभ के जातकों के लिए यह गोचर आपकी राशि से दसम में होने जा रहा है। देखा जाए तो आपके लिए धर्मकर्माधिपति योग, केंद्र त्रिकोण राजयोग बनेगा, जो कि अत्यंत श्रेष्ठ है। शनि और राहु की दृष्टि से दृष्ट होने के कारण दो तीन बातों का ख्याल रखना है। विपरीत का सम्मान करना है, विपरीत के प्रति अभद्र भाषा का प्रयोग मत करिए। बाकी यह गोचर कार्य क्षेत्र में सफलता दिलाने वाला है। भूमि, भवन, वाहन, हर तरह के सुखों में वृद्धि कराने वाला है। करियर को लेकर के यदि कहीं कोई चिंता थी तो वो चिंता दूर होगी। यह गोचर आपके जीवन काल में विशेष प्रगतिशीलता लेकर के आ रहा है। यात्रा कर सकते हैं, व्यापारी हैं, व्यापार में सफलता मिलेगी। पार्टनरशिप में यदि व्यापार करना चाहते हैं तो वहां पर सफलता है। प्रेम संबंध में भी सफलता। दाम्पत्य जीवन हो, प्रेम संबंध हो, बहस और विवाद से बचिएगा। किसी भी तरह का अनैतिक कार्य कार्य क्षेत्र में बिल्कुल मत करिएगा। सरकारी नौकरी, प्राइवेट सेक्टर दोनों के लिए कह रहा हूं। और वाहन जरा सावधानी के साथ चलाइएगा। माता के स्वास्थ्य में थोड़ी परेशानी आ सकती है, उनके स्वास्थ्य का ख्याल रखिएगा। बाकी यह गोचर सभी कुंभ के जातकों के लिए बहुत बढ़िया है। गाय की पूजा करिए, गाय को गुड़ खिलाइए, इस गोचर से आपको लाभ मिलेगा। और मीन के जातकों के लिए भी यह गोचर साधारणतया बहुत अच्छा तो नहीं कहूंगा, लेकिन साधारणतया ठीक है। मेहनत का प्रतिफल मिलेगा। पिता के स्वास्थ्य का ख्याल रखिएगा। यात्रा कर सकते हैं और बाकी व्यापार इत्यादि में फायदा मिलेगा।
छोटे भाई बहनों से भी सहयोग मिलने वाला है और प्रेम संबंध के दृष्टिकोण से भी इस गोचर को मैं ठीक कहूंगा, परंतु एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर वगैरह से बचना होगा, नहीं वहां परेशानी में पड़ जाएंगे। बहस विवाद से बचिए। और बाकी देखा जाए तो कोई नया कार्य शुरू करने की सोच रहे हैं तो कर सकते हैं। कार्यक्षेत्र में जो आपके सीनियर्स हैं उनसे आपको मदद मिलेगी। व्यापारियों को व्यापार में सफलता मिलने वाली है। कोई नया व्यापार शुरू करना चाहते हैं, विदेश से जुड़ करके कोई कार्य शुरू करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। कुल मिलाकर के मीन के जातकों के लिए इस गोचर को मैं ठीक कहूंगा, कहीं कोई विशेष चिंता या परेशानी नहीं दिखाई पड़ रही है। जो परेशानी है वो कुछ इन्हीं चीज़ों में है कि पिता के स्वास्थ्य में परेशानी आएगी और आप अपने खान पान पर नियंत्रण, अपनी दिनचर्या, अपनी आदत पर, मैं बार बार यही शब्द कह रहा हूं और हमेशा ही कहता हूं। देखिए, शुक्र ऐश्वर्य है, शुक्र भोग है और भोग की अधिकता रोग का कारण उत्पन्न कराती है। तो सीधी सी बात है कि हमें यह ध्यान रखना है कि जब शुक्र शनि और राहु से दृष्ट हैं, जो कि राजभंग योग है, उस अवस्था में यदि हम गलत आचरण, गलत चाल चलन, गलत आदत का ही शिकार हैं, तब तो निसंदेह हम किसी मुसीबत में पड़ेंगे। तो इसका ध्यान रखिएगा।